Hello student, previous video में हम लोग यूनिट वन और यूनिट टू के बारे में डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं। अब जो है Unit 3 के बारे में डिस्कशन करेंगे हम लोग। देखिए Unit 3 ये आपका क्या-क्या हमको पढ़ने हैं, इस पॉइंट को पहले देख लेते हैं। यह है Unit 3। Unit 3 में जो है हमको Earthquake के बारे में पढ़ना है, बेसिक इंट्रोडक्शन के Earthquake क्या होता है, its causes, classifications, seismic zones of India and geological consideration for construction of building project in seismic areas. Then हमको लैंडस्लाइड के बारे में डिस्कशन करना है कि लैंडस्लाइड किन-किन कारणों से होता है, basic introduction, causes, classification and preventive measures. तो प्रिवेंटिव मेजर जो है आपका Earthquake में भी है, ठीक है। जैसे पहले तुम लोग इंट्रोडक्शन जो है पढ़ेंगे कि Earthquake होता क्या है, फिर Earthquake के बारे में यानी causes, classifications and seismic zones के बारे में डिटेल डिस्कशन कर लेंगे। फिर हमारा मेन अगर हम बात करें क्यों हम पढ़ रहे हैं Earthquake के बारे में, क्यों पढ़ रहे हैं, इसके बारे में डिस्कशन होगा। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमारा जो भी प्रोजेक्ट है वो अल्टीमेटली हम उसको कहाँ इम्प्लीमेंट करेंगे, अर्थ पे, यानी सॉइल पे। तो अब सॉइल पे अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट करेंगे, इंस्टॉल करेंगे या फिर आप उसको कंस्ट्रक्ट करते हैं, तो पहले आपको देखना पड़ेगा कि वो Earthquake प्रोन एरिया तो नहीं ना है। क्योंकि अगर, अ, अगर इंडिविजुअल हाउस होल्ड की बात करें तो इंडिविजुअल हाउस होल्ड में जो है हम लोग Earthquake पॉइंट ऑफ व्यू को उतना नहीं कंसीडर करते हैं। जैसे आप, अ, आपको मान लीजिए, अ, फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर का कोई जो है आपको, अ, कुछ 1200 या 1500 स्क्वायर फीट में कोई आपको बनाना है बिल्डिंग, इंडिविजुअल हाउस होल्ड कह लीजिए, तो उसके लिए उतना कोई ज़रूरी नहीं है कि सेस्मिक पॉइंट ऑफ व्यू से कंसिडरेशन किया जाए, ठीक है। क्योंकि आप जो भी वो प्रोजेक्ट करेंगे वो आप लोकल एरिया में करेंगे। जैसे मान लीजिए, अ, पर्सनली मान लीजिए, तो पर्सनल अगर आप कोई अपना घर बनवाते हैं तो ये आपको पता है कि ये आप लोकल में ही बनाएँगे, जहाँ पे जो है आपके लोकेलिटीज़, मतलब कह लीजिए आपके पिताजी, आपके दादाजी, आप खुद वहाँ पे लगभग 15-20 साल से हैं, तो आपको इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि वहाँ पे अगर हम फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर तक का कोई भी अगर हम बिल्डिंग बनाते हैं तो, अ, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आएगा नहीं। मतलब कॉम्पैक्शन या फिर Earthquake पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप बिल्डिंग बनाएँ और वो, अ, कहीं से जो है, अ, अंदर जो है सिंक कर गया, तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम जो है आप देखने को नहीं मिला। तो आप इजीली बना लेते हैं बिना किसी भी Earthquake पॉइंट ऑफ व्यू से, बिना इसको देखे हुए। हाँ, अगर वही आप मैसिव स्ट्रक्चर कोई बनाते हैं, हाई राइज बिल्डिंग बनाते हैं, G plus ten, G plus twenty, तो उस कंडीशन में आपको जो है Earthquake पॉइंट ऑफ व्यू से हमको जो है देखना पड़ जाएगा कि आप जो भी बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं किस जोन में वो आता है, कि जैसे जोन वन में है, जोन टू में है, थ्री में है, फोर या फाइव। तो एक्चुअली में जोन फाइव तक जो है डिफाइंड है, इंडिया में जोन फाइव तक ही है, जिसमें अभी अगर नए पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो जोन वन और टू को जो है मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। तो अभी क्या है, जोन फोर तक ही है हमारे यहाँ, ठीक है, यानी ये वन और टू आपका जोन वन हो गया, then third, fourth and fifth, यही ओवरऑल मिला के चार जोन हमारे इस कंट्री में है, इंडिया में, ठीक है। तो आते हैं Earthquake के बारे में। तो देखिए, अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो आप जो है इस यूनिट में मोस्टली हम B S Satyanarayan Swami ji book को जो है फॉलो करेंगे। इनके बुक में जो है Earthquake के बारे में बढ़िया दिया हुआ है। पहले की तरह अगर आपके पास सैफुल इस्लाम है तो काम चल जाएगा, कोई बात नहीं। सैफुल इस्लाम बुक है तो उसमें भी Earthquake के बारे में बढ़िया दिया हुआ है। तो Unit 3 के लिए हम इन्हीं दो बुक को अभी फॉलो करेंगे। अदर आपके पास कोई बुक है तो आप उसको देख सकते हैं, जैसे प्रवीण सिंह में भी आपके बारे में Earthquake के बारे में बढ़िया होगा, बढ़िया दिया हुआ है, लेकिन बहुत ही डिटेल है। डिटेल आपको जानना है तो इसको आप पढ़ सकते हैं प्रवीण सिंह की बुक। अदरवाइज इन दोनों में से कोई बुक है तो it's enough, आपके कोर्स के अकॉर्डिंग जो है उसमें कंटेंट पूरा गिवन है। चलिए Earthquake, पहले तो Earthquake नाम सुनिए और सोचिए होता क्या है। आप इसको जो है फील किए होंगे, गत वर्षों में आप देखे होंगे कि Earthquake जो है किस प्रकार आया था। क्या है Earthquake? Earthquake में क्या आपको फील होता था? वाइब्रेशन। अर्थ जो है लॉन्गिट्यूडनली या लैटरली जो है मूव कर रहा था, सेक कर रहा था। जिस प्रकार आप देखते होंगे सीप सेकर में आप जो है आ, किए होंगे आप टेस्ट, तो आपके सीप क्या कर रहे थे, मूव कर रहे थे, ठीक है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट जो है मूव कर रहे थे। उसी प्रकार आपके जो है ग्राउंड में क्या हो रहा है, सेकिंग हो रहा है। तो Earthquake का बेसिक डेफिनेशन देखिए, an earthquake is the sudden vibration of the earth surface. देखिए sudden vibration, sudden vibration of the earth surface by rapid release of energy.
अब अर्थ में वाइब्रेशन की अगर हम बात करें तो अर्थ में वाइब्रेशन लाने के लिए जो है बहुत ही हाई एनर्जी चाहिए। जैसे किसी भी प्लेट को मूव करने के लिए मान लीजिए कोई आपके पास मेज है, उस पर आप इम्पैक्ट करेंगे तो आपको कुछ मूवमेंट होगा। तो सेम उसी प्रकार अब उस मेज को कंसीडर करिए अर्थ। अब अर्थ क्या है, बहुत बड़ा है, ठीक है। उस मेज के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें, कंसिडरेशन देखें तो कई हजार गुना है, तो उस पर कई हजार गुना एनर्जी भी रिक्वायर्ड है। अगर उतने बड़े स्केल यानी इतने बड़े अर्थ को वाइब्रेट करने के लिए आपको जो है बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो लिखा क्या है, रैपिड रिलीज ऑफ एनर्जी। अब ये रैपिड रिलीज ऑफ एनर्जी कहाँ से आ सकता है, आप ये सोचिए कि रैपिड ऑफ रिलीज एनर्जी यानी रैपिड एनर्जी कहाँ मिलेगा आपको। रैपिड एनर्जी आपको मिल सकता है किन केसों में, जैसे वॉल्केनिक इरप्शन। वॉल्केनिक इरप्शन के केस में जो है हम क्या डिस्कस करते हैं यूनिट वन में कि जो आपके मैग्मा है, मैग्मा क्या कंटेन कर रहा है आपका, हाई प्रेशर। मैग्मा क्या कंटेन कर रहा है, हाई प्रेशर, बहुत ही हाई प्रेशर है। यानी मान लीजिए आपका वाटर वेपर हो गया, आपके गैसेस हो गए, आपके अदर मिनरल्स जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, फेरस, कोबाल्ट जो भी हैं, तो ये मिनरल्स यानी जो रॉक है, rock in liquid state with enormous amount of heat. तो अब इन कारणों से क्या है, इनमें बहुत ज़्यादा एनर्जी है। अब वो एनर्जी अब रिलीज होगा, कहाँ से रिलीज होगा ये भी डिस्कस किए थे कि वो हमेशा ट्राई करता है कहीं भी वीक पॉइंट को, अर्थ में एक वीक पॉइंट को वो खोजता है, ठीक है। ये मैग्मा ऐसा था तो कहीं भी वीक पॉइंट, जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो है आपका अर्थ का लेयर क्या है, पतला है यहाँ पे, तो ये मैग्मा ट्राई करेगा कि हम इन्हीं के ही भी पतले स्थानों से जो है, जहाँ पे थिकनेस बहुत कम है अर्थ का, वहीं से स्केप करने का ये ट्राई करता है। स्केप होगा, मैग्मा बाहर आएगा, लावा में कन्वर्ट होगा। Then further आप जानते हैं कि वॉल्केनिक रॉक, फिर जब आपका हाइपरबेसल, फिर आपका प्लूटोनिक, जो भी रॉक का फॉर्मेशन है ये आप जानते हैं। तो रैपिड रिलीज पहला कारण क्या हुआ आपका, वॉल्केनिक इरप्शन, इसके कारण भी Earthquake आ सकता है। सेकेंड पॉइंट क्या होगा आपका, सेकेंड पॉइंट आपका टेक्टोनिक मूवमेंट या टेक्टोनिक प्लेट के मूवमेंट के कारण। तो अगर 2016 या 17 की अगर हम बात करें तो नेपाल में आप जानते होंगे कि एक बहुत ही जो है हाई अमाउंट में आपका Earthquake आया था।
ठीक है, तो उस Earthquake का कारण बताया गया था कि टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट, जो हिमालय आपका रीजन है वहाँ पे जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं उनके मूवमेंट को ही बताया गया था कि वही कारण है। अब वहाँ पे टेक्टोनिक प्लेट मूव किया तो सडन अमाउंट में क्या है आपका heat energy, sorry sudden amount में आपका जो है एनर्जी रिलीज हुआ। जैसे कि फोल्ड फॉल्ट में भी हम डिस्कस किए थे कि फोल्ड फॉल्ट में क्या है, जैसे ये कोई आपके प्लेट्स हैं तो प्लेट्स क्या है कंटिन्यूअस हॉरिजॉन्टल शेप में नहीं होते हैं, हर समय हर जगह जो है इरेगुलर शेप में होते हैं। जियोलॉजिकल कंडीशन आप जानते हैं कि डिफर करता है। तो इस प्रकार में कुछ part by part by part जो है आपके, आपके प्लेट्स हैं जो जुड़े हुए हैं। पहले भी डिस्कस हो चुका है कि अर्थ में आप जो है हर जगह क्या है चट्टानें पाई जाती हैं, रॉक्स। अब ये रॉक्स क्या है इस अर्थ के जो है एज ए स्केलेटन एक्ट करती हैं, कह लीजिए ढांचा ये है, पूरा अर्थ का ढांचा इन्हीं रॉक्स पे टिका हुआ है। ठीक है, अब चूंकि ये प्लेट्स हैं, प्लेट्स में कहीं ज्वाइंट तो है नहीं, ज्वाइंट है नहीं, तो कुछ सालों में कभी न कभी जो है ये पाँच साल दस साल बाद जो है इनमें मूवमेंट हो जाता है, वो हल्का सा स्लाइड करते हैं। अब इन पॉइंट से कहीं भी ये, ये स्लाइड होगा, जैसे आप पत्थरों को ही रगड़ेंगे तो पत्थरों को रगड़ने में आपका क्या होता है, तब भी एनर्जी रिलीज होता है। देखते हैं ना, जो दो पत्थरों का आप लीजिए उसको रगड़िए तो आपको जो है वाइब्रेशन भी फील होगा, हाई अमाउंट में वाइब्रेशन फील होगा। ऊपर से क्या है कुछ आपको जो है उसमें लाइट एनर्जी भी दिखेगा, माने कह लीजिए कि जो है कुछ चिंगारी टाइप में निकलेगा। सेम उसी प्रकार अगर ये रॉक बहुत ही मैसिव है, बहुत ज़्यादा मैसिव अमाउंट में है, तो उनका हल्का सा मूवमेंट बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज करेगा, आप खुद सोचिए। तो जब भी ये प्लेट्स हल्का सा भी स्लाइड करेंगे, एक एम एम दो एम एम भी अगर ये स्लाइड कर गए ये प्लेट्स, जैसे प्लेट नंबर वन और प्लेट नंबर टू, अब ये प्लेट नंबर टू वन के रिस्पेक्ट में अगर एक एम एम भी वो डिस्प्लेस होता है तो बहुत ही हाई अमाउंट में एनर्जी रिलीज होगा और वो लगभग 200-300 किलोमीटर दूर तक जो है इनका जो है इम्पैक्ट जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका Earthquake. नेक्स्ट पढ़िए, this energy is released when two part of rock masses move suddenly in relation to each other along a fault. तो वही हम डिस्कस किए हैं। Earthquake का मेजर कारण अगर हम बात करें तो पहला क्या था आपका वॉल्केनिक इरप्शन, सेकंड आपका क्या है टेक्टोनिक प्लेट का मूवमेंट, टेक्टोनिक प्लेट का मूवमेंट होगा तो फोल्ट और फॉल्ट भी होता है, ठीक है। देखिए जब जब टेक्टोनिक प्लेट्स मूव करेंगे तो अर्थ के अंदर जो भी आपको कुछ हॉरिजॉन्टल शेप में अगर कोई भी रॉक है या किसी भी शेप में अगर रॉक है रॉक है तो जब हाई एनर्जी यानी जब भी उनका टेक्टोनिक प्लेट्स या के लिए जो प्लेट्स अगर मूव करते हैं, रॉक मास अगर मूव करता है, तो उसके आसपास जो भी रॉक्स हैं उनमें कुछ न कुछ कह लीजिए कि डिस्टरबेंस होगा, कुछ न कुछ उसमें डिस्टरबेंस होगा, डिफ्लेक्शन या डिफॉर्मेशन आएगा। साथ ही साथ आपका चूंकि मैसिव एनर्जी है तो वेव्स के फॉर्म में कन्वर्ट होगा। अब वो कौन से वेव होंगे वो आगे डिस्कस करेंगे। अब वो अब जब आपका जो है पी वेव भी हो सकता है, एस वेव भी हो सकता है, एल वेव भी हो सकता है, रेले वेव या फिर कह लीजिए कि लॉन्ग वेव भी हो आपका हो सकता है, ठीक है। तो Earthquake क्या है, बेसिक डिफिनीशन आप इसको रट लीजिए। Earthquake is the sudden vibration of the earth surface by rapid release of energy. Earthquake क्या है आपका? Sudden vibration due to what? Rapid release of energy. अब वो एनर्जी वॉल्केनिक इरप्शन भी हो सकता है या फिर टेक्टोनिक प्लेट्स के मूवमेंट के कारण भी हो सकता है या रॉक मासेस के मूवमेंट के कारण भी हो सकता है। नेक्स्ट आते हैं सिस्मोलॉजी। देखिए सिस्मोलॉजी और Earthquake में क्या अंतर है। देखिए Earthquake तो आपका बहुत बड़ा टर्मिनोलॉजी है। Earthquake क्या है आपका बहुत बड़ा टर्मिनोलॉजी है जिसके अंदर आप Earthquake के बारे में जानेंगे, Earthquake क्या है, इसके काजेस क्या हैं, क्लासिफिकेशंस क्या हैं, कौन कौन से वेव्स इसमें आते हैं, कौन कौन से इसमें टर्मिनोलॉजी और यूज करते हैं। सही आपका इंटेंसिटी हो गया, intensity of earthquake, magnitude of earthquake, seismograph, ठीक है। तो इन सब के बारे में जो भी हम स्टडी करेंगे, Earthquake से रिलेटेड जो भी पॉइंट अभी हम डिस्कस किए हैं, उन सभी के स्टडी को ही हम कहते हैं सिस्मोलॉजी, ठीक है। अब स्टेटमेंट को पढ़िए, कह रहा है the science dealing with the study of earthquake in all their aspect is called seismology. तो इन ऑल their aspect में वही है इट्स काजेस, जैसे कि या फिर कह लीजिए कि अगर यूनिट पे आइए, Unit 3 पे आइए, Unit 3 में क्या कह रहा है देखिए, earthquake its causes, classification, seismic zones of India and geological consideration for construction of building project in seismic area. तो ये सभी पॉइंट देखिए, ये सभी पॉइंट क्या हैं, ये सभी पॉइंट आपका जो है ये सभी पॉइंट जो है आपके सिस्मोलॉजी में आते हैं। एक मिनट इन सबको रिमूव कर दें, एक मिनट। हम्म, सिस्मोलॉजी, सिस्मोलॉजी देखिए, स्टेटमेंट को पढ़िए। The science dealing with the study of earthquake in all their aspects is called seismology. Then further क्या कह रहा है, the word seismic is commonly used to qualify anything related to earthquake such as seismic waves, seismic intensity, seismic zoning, seismic region and so on. इन सभी की स्टडी को हम कहते हैं सिस्मोलॉजी। ठीक है, नेक्स्ट आइए। आ, ये देखिए, ये कह रहा है काजेज ऑफ Earthquake. स्टेटमेंट पढ़िए, काजेज में हम डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी देखिए। Earthquake are caused by tectonic movement in the earth crust. देखिए पहले ही दिया है tectonic movement in earth crust. Then further, the main cause is when tectonic plates ride one over the other, causing orogeny, means mountain building, and severe earthquake. The boundaries between moving plates form the largest fault surface on earth. तो ये है काजेस। ठीक है, तो काजेस में आइए देखिए, पहला पॉइंट कह रहा है सुपरफिशियल मूवमेंट। देखिए सुपरफिशियल मूवमेंट मीन्स कह लीजिए कि आभासी। ठीक है, सुपरफिशियल मीन्स कह लीजिए कि जस्ट आपको फील हो रहा है ये, बट सुपरफिशियल मूवमेंट के कारण जो है किसी तरह का डैमेज नहीं होता है। सुपरफिशियल मूवमेंट मीन्स कह लीजिए कि, अ, vibration of earth at micro level, यानी स्मॉल एरिया में अर्थ सरफेस का मूवमेंट।
तो आप कहेंगे कि स्मॉल एरिया में मूवमेंट कैसे हो सकता है सर? हो सकता है। जैसे कि आप देखते होंगे फॉर एग्जांपल जैसे आप हाईवे पे खड़े हैं और सोचिए कि कोई ट्रक आ रहा है जो कि हैवीली लोडेड है, ठीक है, कोई ट्रक आ रहा है जो बहुत ज़्यादा लोडेड है और आपके नज़दीक से वो क्रॉस कर गया, तो आपके नज़दीक से अगर क्रॉस करेगा तो आपको कुछ ना कुछ जो है अर्थ का मूवमेंट फील होता होगा। या फिर आप अपने घर में ही हैं और आपके घर के सामने जो आपके रोड है वहाँ से कोई ओवरलोडेड या फिर जो है कोई हैवी मशीनरी या कोई हॉलिंग इक्विपमेंट जैसे क्रेन वगैरह जा रहा हो, ठीक है, तो आपको कुछ फील होता होगा कि कुछ ना कुछ मूवमेंट हो रहा है, हल्का हल्का वाइब्रेशन फील होगा। उसी वाइब्रेशन को कहते हैं सुपरफिशियल मूवमेंट। बट ये जो सुपरफिशियल मूवमेंट है इससे कोई डैमेज नहीं होता है, मतलब जान जान माल हानि का कोई जो है नुकसान इससे नहीं होता है। सुपरफिशियल मूवमेंट से ऐसा कभी अभी तक इतना नहीं हुआ कि कोई बिल्डिंग जो है कोलैप्स कर जाए, या फिर कोई कोलैप्स हुआ कोई बिल्डिंग, बहुत ज़्यादा लोग उससे जो है प्रभावित हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें पॉइंट ऐड करने का यही मतलब है कि ये क्या है, ये माइनर Earthquake इनसे होता है, इनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हम लोग स्टडी कर रहे हैं vibration, vibration of the earth, तो सुपरफिशियल मूवमेंट से भी वाइब्रेशन हो रहा है। अब ड्यू टू एने अब एनर्जी की बात हो रही है तो जो ओवरलोडेड, ओवरलोडेड या हैवीली लोडेड जो भी आपके पास मशीनरी या फिर जो भी आपके पास ट्रक वगैरह मूव कर रहे हैं उस रोड सब उस रोड से, तो हल्का फुल्का वो क्या है रैपिड एनर्जी रिलीज कर कर रहे हैं, जिससे जो है मैक्रो स्टेट यानी बहुत ही स्मॉल एरिया में क्या है अर्थ का मूवमेंट हो रहा है, जिसके कारण आपको कुछ ना कुछ वाइब्रेशन फील हो रहा है, ठीक है। तो ये है सुपरफिशियल मूवमेंट। बाकी जो सेकंड है, सेकंड के बारे में तो डीपली डिस्कस किए हैं कि भाई वॉल्केनिक इरप्शन और जो है आपका टेक्टोनिक प्लेट्स ही मेन रिस्पॉन्सिबल है Earthquake के लिए, ठीक है। तो सेकंड आपका क्या है वॉल्केनिक इरप्शन। तो वॉल्केनिक इरप्शन क्या कह रहा है भाई, वॉल्केनिक इरप्शन जैसे मान लीजिए ये अर्थ सरफेस है, अर्थ सरफेस से मैग्मा क्या है हमेशा ट्राई करता है कहीं भी वीक पॉइंट से जो है एस्केप करे। जाहिर सी बात है अर्थ में जो है कहीं ना कहीं आपको क्रैक्स मिल जाएगा, ठीक है, कहीं कहीं फॉल्ट मिल जाएगा, जिससे क्या करेगा ये मैग्मा बाहर की तरफ निकलेगा और कुछ इस तरह का जो है फॉर्मेशन कर देता है।
ठीक है। तो जब मैग्मा जब निकलता है ना बाहर तो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही हाई अमाउंट में एनर्जी रिलीज़ करता है। बहुत ही हाई अमाउंट में एनर्जी रिलीज़ करे, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी और प्रेशर होता है ना भाई इसके पास। मैग्मा के पास बहुत ज़्यादा एनर्जी होता है। तो जब बाहर आता है तो लगभग कह लीजिए कि 100 से 150 किलोमीटर के आसपास में जो है उसका जो है एनर्जी का मूवमेंट जो है पहुँचता है, यानी वाइब्रेशन फील होता है। तो इससे तो देखिए कि जो है मीडियम स्केल पे इसके प्रॉब्लम हो सकते हैं। इसके आसपास में जो भी जो भी आपके कह लीजिए हैबिटेट्स हैं या फिर जो भी बसे बसाए कॉलोनीज या टाउन्स हैं, वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। थर्ड वन जो है बहुत ही मेजर है, फोल्डिंग फॉल्टिंग। तो फोल्डिंग फॉल्टिंग में कह लीजिए कि पूरा का पूरा देश ही इस कंडीशन में जो है वाइब्रेट कर जाता है। फोल्डिंग फॉल्टिंग कब होगा? जब टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट होगा। तो टेक्टोनिक प्लेट्स अगर मूव करते हैं तो मान के चलिए कि एक हज़ार किलोमीटर के एबव ही जो है इसका जो है वाइब्रेशन पहुँचता है, एक हज़ार किलोमीटर से भी ज़्यादा। उस केस में क्या है, लगभग सेवन के अबव जो है, सेवन इंटेंसिटी के अबव जो है Earthquake जो है आते हैं। उस केस में बहुत ज़्यादा जान माल का जो है हानि होता है, ठीक है। तो मेजर Earthquake के कारण अगर हम जानना चाहें तो फोल्डिंग फॉल्टिंग ही कह सकते हैं, यानी टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट। इससे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है फोल्डिंग एंड फॉल्टिंग से। वॉल्केनिक इरप्शन then उसके बाद सेकंड है, फर्स्ट से खासा प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर मान लीजिए कोई जर्जर जो है आपके पास बिल्डिंग है, ठीक है, डेढ़ सौ दो सौ साल उस बिल्डिंग को हो गया है, आप मेंटेनेंस कराए नहीं, तो उस केस में जो है हल्के फुल्के मूवमेंट से, यानी मान लीजिए कि वहाँ पे कोई हॉलिंग इक्विपमेंट चलाया, जैसे मान लीजिए कि क्रेन आ गया, क्रेन वहाँ वर्क कर रहा है, या फिर कह लीजिए कि रोलर, रोलर अगर चलता है तो भी आप देखते हैं कि ग्राउंड शेक करता है, मूव करता है, तो उस कंडीशन में जो है वहाँ पे सडन कोलैप्स के चांसेस हो सकते हैं उस बिल्डिंग में। तो ये हो गए आपके काजेस, जिसमें सबसे मेन काज आपका टेक्टोनिक प्लेट्स का मूवमेंट या फोल्डिंग और फॉल्टिंग है। तो इन ची-, तीनों चीज़ों को आप याद रखिए काजेस में, काजेस ऑफ Earthquake में इन तीनों पॉइंट्स को जो है आप इसको मेमोराइज कर लीजिए, ठीक है। तो फर्स्ट वन से ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। फर्स्ट वन आप जो है डेली लाइफ में देखते होंगे, ठीक है, यानी सुपरफिशियल मूवमेंट से लगभग जो है आपका दो से तीन इंटेंसिटी का जो है Earthquake फील हो सकता है।
वॉल्केनिक वाले में आपका जो है लगभग तीन से छः के आसपास में जो है मूवमेंट फील हो सकता है। टेक्टोनिक प्लेट्स में आपका जो है एट के अबव यानी सेवन के अबव कंसीडर कर सकते हैं, सेवन एट नाइन ट्वेल्व के आसपास में जो है इतनी इंटेंसिटी का जो है इसमें Earthquake आ सकता है। ठीक, नेक्स्ट आते हैं टर्मिनोलॉजी। टर्मिनोलॉजी में क्या है, फर्स्ट वन आपका क्या है, focus, then epicentre, seismic vertical, coseismal line and last seismic waves. तो इनके बारे में डिस्कशन करते हैं, फोकस क्या होता है। फोकस देखिए, the place of actual origin of earthquake waves, जहाँ से एक्चुअल जो है आपका मूवमेंट होता है, जहाँ से एनर्जी रिलीज होता है, उसी को हम फोकस कहते हैं। फॉर एग्जांपल आप इस फिगर को देखिए, इस फिगर में ये जो है आपका फोकस है, यहीं से जो है स्लाइडिंग हुआ, स्लाइडिंग हुआ तो एनर्जी देखिए यहाँ से रिलीज होना स्टार्ट हुआ। ये जो आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये सभी एनर्जी जो है इनका मूवमेंट अभी होना स्टार्ट हो गया। तो इनको हम कह रहे हैं seismic waves. S W mean seismic waves आपका मूव कर रहा है। टर्मिनोलॉजी में देखिए आपका लिखा था एपिसेंटर, ठीक है। तो फोकस से जो एनर्जी, जो मिनिमम अर्थ सरफेस है, यानी जो भी एनर्जी इसके मिनिमम डिस्टेंस पे अर्थ सरफेस पे अगर वो टच करती है तो वो पॉइंट अर्थ सरफेस पे उस पॉइंट को हम एपिसेंटर कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए ये फोकस है, तो फोकस से सबसे नज़दीकी दूरी, अर्थ की सबसे नज़दीकी दूरी क्या है, ये है, ये पॉइंट सब, सबसे नज़दीक में है, तो अर्थ सरफेस पे इस पॉइंट को हम कहेंगे एपिसेंटर। ठीक है, लोगों को कंफ्यूजन होता है फोकस और एपिसेंटर में। तो फोकस जहाँ से एनर्जी रिलीज हो रहा है, फोकस देखिए अर्थ सरफेस पे नहीं होता है, फोकस अर्थ सरफेस पे नहीं होता है, फोकस आपके अर्थ सरफेस के नीचे ग्राउंड के जहाँ पे टेक्टोनिक प्लेट्स मूव कर रहे हैं, उस पॉइंट को हम कहते हैं फोकस। ठीक है, और इसी पॉइंट यानी इसका वेव किसी भी अर्थ सरफेस पे किसी नजदीकी पॉइंट पे अगर वो टच करता है तो अर्थ सरफेस के जो पॉइंट को कहते हैं उसको कहते हैं एपिसेंटर। ठीक है, जिसको हम कैपिटल ई से डिनोट किए हैं, एपिसेंटर। ये देखिए एस भी यानी सिस्मिक वर्टिकल, ठीक है, सिस्मिक वेव्स या फिर कह लीजिए कि सिस्मिक वर्टिकल। थर्ड पॉइंट क्या है, सिस्मिक वर्टिकल। देखिए तो सिस्मिक वर्टिकल क्या है आपका, फोकस से एपिसेंटर की दूरी। ठीक है, ये क्या है, फोकस से लेके एपिसेंटर की मिनिमम दूरी को हम कहते हैं सिस्मिक वर्टिकल।
Then focus से ये देखिए वो क्या है, ऑब्जर्वेटरी, ठीक है, या ऑब्जर्वेशन स्टेशन, ठीक है। तो फोकस से लेके ऑब्जर्वेशन स्टेशन की दूरी को कहते हैं हम कोसिस्मल लाइन, ठीक है। एस डब्ल्यू में सिस्मिक वेव्स, सिस्मिक वेव्स क्या है, ये जैसे कोई पानी है, कोई तालाब सोचिए, उस तालाब में अगर आप किसी भी कंकड़ पत्थर को अगर आप फेंकेंगे तो जो वेव्स आपको जो क्रिएट होते हैं ना, कुछ सर्कुलर टाइप में वेव्स मूव करते हैं, सेम वही चीज़ है। तो ये आपका सिस्मिक वेव। तो टर्मिनोलॉजी के बारे में जो है डिटेल डिस्कशन जो है नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के वीडियो में, इस वीडियो में बस जो है इतना ही काफ़ी है, ठीक है। बाकी जो है नेक्स्ट वीडियो में जो है इसके बारे में डिटेल डिस्कशन कर लेंगे, फिर से एक बार एक्सप्लेन कर देंगे इसके बारे में, ठीक है। Okay, thank you.